नमस्कार, नमोफॉर्मीडिया.डॉट कॉम में आपका स्वागत है आपको बता दे कि बुंदिल खंड के लेदपूर में पुलिस की पितारना और उसके दुआरा दी गई थर्ड डिगरी से एक यूबक की जान चली गई पुलिस कस्टडी में मारबीड के बाद जब यूबक की हालत बिगड़ी और उसे जिलास पताल लाया गया तो इलाज से पहले ही यूबक ने दम तोड़ दिया तो वही मामला बढ़ता देख एसपी ने आरोपी दरोगा को सस्पेंड कर दिया क्या है पूरा मामला देखिए इस खास रिकूर्ट में आपको बता दें जिलास पताल परिसर में हो रही ये ठीक पुकार और मातम मनाती ये महिल आए और इस मातम की निगाबानी कर रही लगकुर पुलिस बता रही है कि यहां कुछ अनोनी हुई है और यह अनोनी क्या है जो जिले की पुलिस और उसके अधिकारियों को यहां ले आई है दर असल मामला सदर कुतवाली छेतंतरगात सदर चौकी का है जहां पुलिस द्वारा दो युबकों को थर्ट डिगरी देने का आरोप लगाया गया है जिसमें एक युबक की मौत हो ग पाईयों के साथ उनके घर आधमके और घर में सो रहे उनके 35 वर्षिये बेटे और दमात को बिना कारण बताएं उठालाएं और उनके साथ दो दिन तक बेरामी से मार पीट करते हुए जब देविन की आज हालत बिगरने लगी तो उसे परिजनों के माध्यम से जिलास्पत है अज़ं के पाईया इस चछोगर में का मतलव तो हमाई बेट अख खाक लम पाइवाई को कर दो जो परान कर लगे तो नहीं हो पाई तो फिर्णा देल मारो रात के हमा आद में कम आद मी ओचोड़ यहां जा थो फिसताजार लो पाच जा दो चाहरे पाली अंतर्गर एक भी ओ अअग्योग 855 बटा नेश धारत तिन और तेंदर्ट नेश्ट की अइच जह थैंट अधी लेट जिसमें एक नबाली बच्ची को ठोछ नेश्ट है को दो लोगों के द्वारा भागा कर ले जाने के समझ में सुचना दर्श करा गई थी विष्णा अटल विहारी के द्वारा की जा रही थी दोनों अभियुक्त परार थे लड़की भी ब्रहमत भी नहीं हुए एक व्यक्ति देवेंद कुश्वाहा जो एक अभिक का फ़ेराव भाई है उसको अटल विहारी के द्वारा लाना और उससे पूछताश करने और उसके उबर मार्पिट करने का आरोप उसके परिया लगा रहे है इस व्यक्ति को देवेंद कुश्वाहा को आज सुबा अटल विहारी ने छोड़ा है उनके परियान मुर्तक के परियान जो है कि देवेंद कुश्वाहाग की मृत्यू हो गई है और इसका मृत्यू के कारण मार्पिट जो अटल विहारी चोड़ा ने किया है वो है इस परिक्राणों में ततकालिक प्रूप से चोड़ाज को सस्पेंड कर दिया है और इसमें तहीर क्यादार पर हमें पाया दस्क्रत्य कर दिया है और इसमेंद कर दिया है